साउध गोवा अगर आपको शान्त लोकेशन पसंद है, आपको लेस क्रावड़ेट बीच पसंद है, आपको सिनिक व्यूव पसंद है, तो आपके लिए सबसे बेस्ट रहेगा साउध गोवा तो इस वीडियो में मैं कवर करने आला हूँ, साउध गोवा के सारे बेस्ट लोकेशन जिससे आपको जरूर विजिट करना चाहिए, अगर आप साउध गोवा आते हो तो वीडियो अभी शुरू करते है, गोवा ऐसे तो दो पार्ट में डिवाइड़ेड है, एक है साउध ग अगर आप गोवा फर्स टाइम आ रहे हो, तो आपको नौर्थ गोवा जरूर विजिट करना चाहिए, ज्यादा तर टूरिस नौर्थ गोवा जाना पसंद करते हैं, क्योंकि आपको ज्यादा तर क्लबिंग और पार्टी देखने मिलती है, तो इस वज़े से ज्यादा तर नौर्थ गोवा जाना पसंद करते हैं, और जिसके ओपर मैं अल्रेडी वीडियो बना चुका हूँ, जिसका मैं लिंक दे दूगा नीचे डिस्क्रिप्शन में, जो कि पार्ट वन था, ये पार्ट टू है, साउध गोवा पोशने के लिए बेस्ट आप्शन रहेगा बाइ तो इंडिया के हरे कोने से आपको मढगाव के लिए ट्रेन मिल जाएगी, और वासे आप इजीली बाइक का रेंट कर सकते हो, और मढगाव रिल्वे स्टेशन से साउध गोवा का डिस्टन से 30-35 किलोमेटर्स तो एक घंटा लग जाता लगबग, तो मैंने नौर्थ गोव उर दिफेरंसे अन्यौा में northern या और रद्फ लाव में आपको शांति देखने मिलती है, ग्री अनिंट अनीन देखने मिलता है, और जब हम लोग सुबह जा रहे थे और हम लोग को जेव्ड झा रहें हम लोग को जए देचने मिल रहे था पालोलम बीच जो कि साउध गॉआ का बहुती फेमस बीच है तो साउध गॉआ बहुत सारे लोग इसलिए भी या पर आना पसंद करते क्योंकि या पर आपको थोड़ा क्राउड कम देखने मिलता नौर्थ गॉआ के कंपेरिजन में और बहुती सही सही या पर बीच है और बह करने मिलेगा बहुत सारे लोग वापे गए कर रहे तो यह पर एक परसन उनसे बात कर लेते कितने में क्या रहेगा करके कायकिंग सर्वीच जी क्या कैसे रहेगा बताना इस अब बाताना यह आपको वन आपको 300 पड़ेगा वन आवर कि ओके और डबल और सिंगल मलब पर प और आप करने के लिए बेस्टाइम होगा आपको अरली मौनि एकदम और शाम के एकदम मतलब धूब जाने के बाद यह बेस्टामिंग होगा अगर आपको तो अगर इस टाइम पर जाओगे तो मेरे को कायकिंग करना था पर मैं थोड़ा लेट हो गया आते आते नौ बज गया मुझे इस मुझे से मैं जा नहीं पाएं मतलब जा सकते अंदर बहुत बहुत गरम होगा तो राज कैसे लग रहा है आपके साउट गोवा पाकिन सब्सक्राइब तो यह आपके लिए साउट गोवा थोड़ा बैस्ट होगा तो मैं बोलूगा आप यही पर स्थे बुक करने देखना और और अल्रेडी बुक करके आना तोड़ा या पर महेंगा अभी नौन सीजन में आपके दो अज़र उपर चल रहा है दो से लिके पाच अज़र जो कि अच्छा है और यही से आपको टैक्सी वेगरा भी मिल जागा तो यहाप टैक्सी का स्टाइंड यहाप देखिए बीच का गेट है और यहाप यह पर यहाप से अगर मढगा शेशन जाना है तो लगवग आपको 2000 से लेके 3000 के बीच में लग सकता है अगर आप टैक्सी करना तो मैं दो बोलो मढगा उसा आप राइक करके आना ने को कार रेंट करके आना अच्छा अगर आपको ट्राइंग नहीं आता तो आपको टैक्सी सर्विस भी है याप तो इस वीडियो में मैं सिर्फ बीच और फोटी कवर कर पाया ताइम मैनेजमेंट के सकता है जैसे आप कोलम रेलेवे स्टेशन पहुच चोड़ेगे तो आपको जाने के लिए यह पर दो रस्ता एके बाइब त्रैक और दूशरा है जिपसी सर्विस तो रेल्वे ट्रैक से दो बैन है तो आपको जीपसी सर्विस से जाना होगा तो उसकी लिए आपको देखने मिलते इस वज़े से इसका नाम बब्लिंग लेक रखा गया या बुडबुड लेक ऐसे कई सारे नाम है इसके और कई सारे स्टूरीज भी इस लेक को लेके यह सारे लोकेशन थोड़े आउट है अगर आप बीच कर रहे हो तो बीच से आपको पचासो किलोमेटर का ड मिलता है और जा तक बाइक जाएगे हम लोग आप तक लगाए कि उसके बाद हम लोग ट्रेक करके जाने वाले कितना टाइम लगेगा मैं आपको आगे बता दो ट्रेक करने के लिए और यह वाला रसा जो पच्छा है मुझे लगता है एक डो किलोमेटर का यह स्ट्रेच आपको आपको अंदर जाने के लिए पार्किंग आदा ना पार्किंग आदा ना पार्किंग अंदर जाने का इंट्रीव हो सकता जो भी है को यह से ट्रेक्ट दो किलोमेटर का है वैसा बोल रहे तो यह प्लाप अंदर जाती लगता यम्टा मोखने का क्या बोल ड़तरो टेंचाने के साइक या miracle थिट और अरकिंछ यूअ है कि यह साइकल लाइंड मारक है यहां कि आराम से चला इधर तो यहां पैसा थोड़ा ओफ रोड देखने मिलेगा आपको तो कार जापर हमने पे किया उस वहाद तक ही आएगी उसके बाद कार ने आगी तो यहां पर आपको बाइक लेखी जाने मिलता है जो कि स्कूटी का बेनिफिट यह है कि आप आगे लेकर जा सकते हैं चल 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 बहुत आगे जहाना चल अब ही तो चलो बाइक लगा देपाटा वच्छा तो यहां पर खाने पीने की आप्शन्स है जैसे गेट से लिखल दे यहां पर दिख़गा है एक फ्राइड राइस यह बहुत ही दिखता है दिखने में अछल जॉक्री कॉट आईसा टाइप का दिखका मलों जो साइड माइन ऐत खाइड आई और यहां पर उसके बीच में यह छोट आसा आपको यह बीच है और बहुत ही दिखता है अगर आपको आपको बहुत ही अच्छा वीव देखने मिलेगा जहां पर गेट लगाला हम लोग से अंदर आने का रहेगा तो आपको वासे जीप उला सर्वीस अवेलेबल उसका प्राइजिंग अभी पता नहीं मैं भाहर जाके देखता हो कितना क्या रहेगा तो अभी हम लोग पहुच गया अगोंडा बीच जो की बटरफ्लाइब बीच के बाद में और ज्यादा इसके लिए ट्रेक भी कुछ करने की जरूबत नहीं मतलब आड़ी आपके एग्दम बीच के बाजू में लग जड़ी वासे आपको खली चलके आना है और बह आप टॉमितने कौन यहां तो यहां पर होटल दरह कारज करना तो यां पर रहेगर आप बहुत सारी मिल जायेगे तो यहां फराइल बेच में वहीं प्लपर ननमें औरंघ्स में बादिन आपको खाना है और अगर आपको खाना है तो मुझा थ्याय पितनी को और यांदर तो जैसे आप इस तरस्ते से आओगे तो आपको बीच पर जाने के लिए राइट या लेफ्ट में आएगा उसके सामने आपको यह आप एक चर्च करना पहले आप चाहिए तो बीच जाके गोम फिर के आना उसके बाद आप यह चर्च में आना तो चर्च के सामने हम लोग अभी रेस्टोरेंट में बेटे खाना काने के लिए यह से लोग खाना के आगे जाने वाले तो यह कुछ ऐसा टाइब का रेस्टोरेंट है फूपर मस्त लगड़ा बाजू में पुरा ग्रीन अधी और देखते कैसे क्या रहेगा खाना आपको पत तो यह हम लोग ने नॉन्वेज बंगाय खाली और एक मंगाय हम लोग ने वेट ओमाइक आप तो अब लोग पहुंच के कोला विंचो की बहुत ही सही है बहुत ही प्यारा बीच है और आपको इसका टॉप यू देखने मिलता देख सकते हों तो बहुत ही अच्छा बीच है कि यहां पर बैठके आप संसेट वेकर देख सकते हों बहुत ही सही लगए यहां से संसेट देखने के लिए क्यूंकि आपको ऐसा टॉप यू देखने हैं मिलता है और एकदम ऐसा मूल्य वाला लोकीशन लगता है देखके यहां पर फोटो सूट वेकरा कर सकते हो और ज्या यहां पर यहां पर सामने एडीवी चला सकते हो दो तीन है यहां पर बहुत सारी वाटर स्पोर्ट भी होते हैं शायद से यहां पर कायकिंग होता है स्पेशली तो वासे हम लोग आए और इस रोड पर अभी हम लोग जा रहे तो यह भी हमारा कोला बीच का पार्टी है तो आपको यह पूरा कोला बीच और यह कुछ ऐसा टाइप का बीच देखने मिलता है आपके जागा इतना बड़ा है सबसे प्लस चीज यह पर यह है कि यह पर आपको स्वीट वाटर देखने मिलता जा पर जाके आप कायकिंग कर सकते हो मतलब कायकिंग करने के लिए बेस्ट प्लेस है अगर आप करना चाहते हो तो और बहुत ही कम पैसे में यह पर कायकिंग होता है आपको 500 में आपको दो ज पर पार्किंग का है व्यवस्ता यहां पर पॉस्ट करके पढ़ सकते हो तो अब फोर्ट के अंदर और अंदर आती है आपको सामने यहां पर एक चुर्च देखने मिलेगा तो यह सांतान तो नहीं सकते हो और उसी बाजी में नीचे आपको यह पर पर जाने के लिए एंट्री नीचे और अपयसे आने के बाद आव आपको यह फोड़ने के लिखने पिलता है बहुत ही विव है सामने यहांके बहुत हए सामनुटे बॉयूर्च का बाथ की गजी डार राक्ष सुझत आकर पर आपको ऑर। जो फिल्हें टेखने मिलता लगए भाती है अप्र आइलेंड बहुत ही अच्छा व्यू अब पूरा ब्लुविश पानी है अपर अभी शाव संसेट हुने आया है हम लोग वह वाले पॉंट पे जाते हैं तो यह से आपको व्यू पॉंट है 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 यहां भबोफ अच्छा व्यू कालि दिम थे यहां चाहिए शो आपको च्रुअ है आपको आउरओ इस जामूंडर का यह बहुत ही सई विए और यहां पर भी कोई है भी नियुक्त लोड़ा दोनों के शिवाइया पर कोई नहीं और शाम हो रहा है मतला है अय। देख सकते हो। तो कोई नहीं मिए अगर आपको यहापने संसे को मजा ले ना तो आप झील वगरा कर सकते हो तो यहां से जैसे आप आओगे यहाप यहां पर अपको बेदल लिंटर दिखा और काभो झाब करकité दिख़रा है तो यहां पर जाओगे तो आपको पैबल बीच की लिए तो अभी हम पहुच गे पैबल बीच जो आप देख सकतो तो इसे पैबल बीच भोलते तो यहां यहां पैब आपको रेध देखने आपको चोटे-चोटे फतर देखने मिलेगे उस वज़े से इसका नाम पड़ा है पेबल बीच करके तो कुछ ऐसे आपको नीचे से उतरते हो आना वाड़ा तो आपको बहुत हेटिक हो सकता है मुझे भी हो गया था तो मैं तो आपको सजेश्च करना चाहूगा आप दो-तिन लोकेशन करें एक दिन में तो आपको अच्छे से होगा उसी प्लाइन करके आना और बाकि मैंने सब लोकेशन इसलिए बताय है कि आपको जश्चा लगे थ 17 आपको आस्प चानी कि लोकेशन को सब्सक्राइन enjoyable अच्छा लगाओगा अच्छा लगाओगा तो लाइक और सब्सक्राइब करते हैं मेरे चैनल को अगर आपकी कुछ भी कुछन हो तो आप मुझे जरूर कमेंट कर सकते हो मैं आपकी कमेंट का जल्दी से जल्दी रिपला देने देखूँगा और तब तक के लिए बाई